मैं Islamuddin Khan और आप देख रहे हैं prahar times. गुजरात के जूनागढ़ में एक मजार को हटाने के लिए नोटिस को लेकर शुक्रवार की शाम को बवाल मच गया। सैकड़ों लोग मजार के सामने इकट्ठा हो गए और नारेबाजी करते हुए पत्थरबाजी भी शुरू कर दी, यहां तक कि गाड़ियों में भी आग लगा दी। इस घटना में एक डिप्टी एसपी सहित चार पुलिसकर्मी भी घायल हुए हैं। पुलिस को हालात पर काबू पाने के लिए लाठीचार्ज का सहारा लेना पड़ा, टीयर गैस छोड़नी पड़ी। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इस घटना में एक शख्स की मौत भी हो गई है। जिन लोगों ने दरगाह को लेकर बवाल किया और चार पुलिस वालों इस मामले में घायल हुए हैं, उन्हें देर रात गिरफ्तार कर लिया गया है। सभी को पुलिस ने उसी दरगाह के सामने खड़ा किया और बेल्ट से उनकी जमकर पिटाई की गई। हालांकि पुलिस की इस तरह से इन लोगों की पिटाई पर सोशल मीडिया में लोग सवाल खड़े कर रहे हैं कि आखिर आरोपियों को अदालत में पेश कर इन पर कानूनी कार्रवाई करनी चाहिए, ना कि पुलिस को इस तरह से इनकी पिटाई करनी चाहिए। वहीं पुलिस के मुताबिक अब हालात काबू में हैं और सैकड़ों पुलिसकर्मी पूरे जूनागढ़ शहर में तैनात किए गए हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक जूनागढ़ के एसपी रवि शेट्टी ने बताया है कि मजेवाड़ी रोड के पास एक सड़क पर मजार है। उस मजार को कॉरपोरेशन ने पाँच दिन पहले नोटिस जारी किया था कि अगर किसी के पास इसका क्लेम है तो वो कॉरपोरेशन में पेश करे। इस नोटिस पर नाराजगी व्यक्त करते हुए शुक्रवार की शाम को पाँच से छह सौ लोग वहां पर इकट्ठा हुए और रास्ता रोकने की कोशिश करने लगे। इसके बाद पुलिस वहां पर पहुंची, जिसमें डीएसपी हितेश सहित अन्य पुलिसकर्मी भी थे। एक घंटे से भी ज़्यादा समय तक इन्हें समझाने की कोशिश की गई। उस समय किसी ने पीछे से पत्थरबाजी करते हुए नारेबाजी शुरू कर दी। पुलिस को इसके बाद लाठीचार्ज का सहारा लेना पड़ा। उस पत्थरबाजी में पुलिसकर्मी भी घायल हुए हैं। बहरहाल गुजरात के जूनागढ़ में अब हालात जो है वो काबू में हैं।